आज हम लोग देखने जा रहे हैं मेंडल Genetics के कुछ टर्म Phenotype और Genotype के बारे में। तो देखते हैं Phenotype और Genotype क्या होता है। तो देखिए, सबसे पहले समझते हैं ये बात कि एक टॉल प्लांट लिए हैं, क्या लिए हैं? एक टॉल प्लांट। दूसरे में लिए हैं एक ड्वार्फ प्लांट। तो ये जो प्लांट है बाहर से कैसे दिख रहा है? बाहर से तो हमें टॉल दिख रहा है, और बाहर से कैसे दिख रहा है? ड्वार्फ। दो प्लांट है, एक बाहर से टॉल दिख रहा है और एक ड्वार्फ दिख रहा है। तो देखिए, जो बाहर से कैरेक्टर जो दिखाई दे रहा है, बाहर से जो भी कैरेक्टर दिखाई दे रहा है उसे क्या बोलते हैं? Phenotype. यहाँ पे बोल दिए हैं external appearance for a particular character. तो एक्सटर्नल अपीयरेंस जो होता है फॉर ए पार्टिकुलर कैरेक्टर के लिए उसे क्या बोलते हैं? Phenotype बोलते हैं। अब सेकेंड बात समझते हैं Genotype क्या है। तो देखिए, ये प्लांट क्या है? ड्वार्फ। ये प्लांट क्या है? टॉल। और ये ड्वार्फ जब प्लांट है तो इसके लिए कुछ ना कुछ जीन भी क्या होगा? रिस्पॉन्सिबल होगा। या टॉल है तो इसके लिए क्या होगा? जीन रिस्पॉन्सिबल होगा। तो पार्टिकुलर कैरेक्टर के लिए जो जीन क्या होता है, रिस्पॉन्सिबल होता है, या जो जेनेटिक मेकअप होता है उसी को क्या बोलते हैं? Genotype बोलते हैं। जैसे यहाँ पे बोलते हैं कि genetic makeup of an organism for a particular character, इसे क्या बोलते हैं? Genotype. और देखिए, इसे आगे और अच्छा से समझने की कोशिश करते हैं।
जो बाहर से कैरेक्टर जो दिखाई दे रहा है, बाहर से जो भी कैरेक्टर दिखाई दे रहा है उसे क्या बोलते हैं? Phenotype. यहाँ पे बोल दिए हैं external appearance for a particular character. तो एक्सटर्नल अपीयरेंस जो होता है फॉर ए पार्टिकुलर कैरेक्टर के लिए उसे क्या बोलते हैं? Phenotype बोलते हैं। अब सेकेंड बात समझते हैं Genotype क्या है। तो देखिए, ये प्लांट क्या है? ड्वार्फ। ये प्लांट क्या है? टॉल। और ये ड्वार्फ जब प्लांट है तो इसके लिए कुछ ना कुछ जीन भी क्या होगा? रिस्पॉन्सिबल होगा। या टॉल है तो इसके लिए क्या होगा? जीन रिस्पॉन्सिबल होगा। तो पार्टिकुलर कैरेक्टर के लिए जो जीन क्या होता है, रिस्पॉन्सिबल होता है, या जो जेनेटिक मेकअप होता है उसी को क्या बोलते हैं? Genotype बोलते हैं। जैसे यहाँ पे बोलते हैं कि genetic makeup of an organism for a particular character, इसे क्या बोलते हैं? Genotype. और देखिए, इसे आगे और अच्छा से समझने की कोशिश करते हैं। मान के चलिए कि कोई फ्लावर है, रेड कलर की है, और दूसरा फ्लावर येलो कलर की है। तो बाहर से कैसे फ्लावर दिख रहा है? या तो रेड या तो येलो, इसे क्या बोलेंगे? Phenotype. और इसी रेड के लिए कुछ ना कुछ जेनेटिक मेकअप बना होगा, जेनेटिक कॉन्स्टिट्यूशन हुआ होगा प्लांट के अंदर। तो क्या हुआ हमें? कैपिटल आर कैपिटल आर, या येलो के लिए स्मॉल आर स्मॉल आर. तो इसे क्या बोल रहे हैं हम लोग? जीनो, Genotype.
तो आप देखते हैं सेल्फिंग क्या होता है। तो देखिए, क्रॉसिंग सेल्फिंग क्या होता है? तो एक टाइप का क्रॉस है। क्या है? एक टाइप का क्रॉस है। सेल्फिंग एक टाइप का क्रॉस है जिसमें सेम टाइप के Genotype के बीच में क्या करते हैं? क्रॉस कराते हैं।
जैसे कैपिटल टी कैपिटल टी के बीच क्रॉस करा रहे हैं कैपिटल टी कैपिटल टी से, यानी सेम टाइप के Genotype में, सेम टाइप के Genotype में अगर क्रॉस कराते हैं तो उसे क्या बोलते हैं, सेल्फिंग। जैसे capital T capital T into capital T capital T, या स्मॉल टी स्मॉल टी के बीच में क्रॉस करा रहे हैं किससे, स्मॉल टी स्मॉल टी से। अब आगे देखते हैं कि क्रॉस पोलिनेशन क्या है। तो इस ये भी क्या है, एक टाइप का क्रॉसिंग ही है। इसमें क्या करते हैं, डिफरेंट टाइप के Genotype, डिफरेंट टाइप के, डिफरेंट टाइप ऑफ Genotype के बीच में क्या कराते हैं, क्रॉस कराते हैं। जैसे कैपिटल टी कैपिटल टी से क्रॉस करा रहे हैं स्मॉल टी स्मॉल टी को, या स्मॉल टी स्मॉल टी को क्रॉस करा रहे हैं किससे, कैपिटल टी कैपिटल टी से। देख रहे हैं यहाँ पे अलग अलग Genotype है, यहाँ भी अलग अलग Genotype है, तो इसी को क्या बोलते हैं, क्रॉस पोलिनेशन। लेकिन सेल्फिंग में क्या देख रहे थे कि सेम टाइप के Genotype के बीच में, सेम टाइप के Genotype ए ए दोनों सेम टाइप के Genotype दिख रहा है ना। अब इसी के बीच में जब क्रॉस कराते हैं इसे बोलते हैं सेल्फिंग, और डिफरेंट टाइप के Genotype में जब क्रॉस कराते हैं तो उसे बोलते हैं क्रॉस पॉलिनेशन। हाइब्रिड वाइगर या हेटेरोसिस, तो इसमें क्या होगा, सुपेरियर ऑफ स्प्रिंग हुआ over both of its parent, यानी जो भी ऑफ स्प्रिंग है वह अपने पेरेंट से क्या है, सुपेरियर है। जैसे क्रॉस के माध्यम से समझने की कोशिश करते हैं, एक Genotype दिया है capital A capital A small B small B, इसके बीच में क्रॉस करा रहे हैं किससे, small A small A capital B capital B. तो जब इसका गैमेट बनाएंगे तो इसका गैमेट हमें मिलेगा कैपिटल ए स्मॉल बी, इसका गैमेट मिलेगा स्मॉल ए कैपिटल बी। जब इसके बीच में जब क्रॉस कराएंगे तो capital A small A capital B small B, यानी इसमें जब देखेंगे डोमिनेंट ट्रेट कितना है, इसमें डोमिनेंट ट्रेट कितना है, तो इसमें हमें डोमिनेंट ट्रेट दिख रहा है एक दिखाई दे रहा है, इसमें भी एक दिखाई दे रहा है डोमिनेंट ट्रेट। लेकिन अगर उसकी हाइब्रिड वाइगर में देखते हैं, यानी एफ वन जनरेशन में जो ऑफ स्प्रिंग हमें मिला है, इसमें डोमिनेंट ट्रेट हमें देखने को एक मिला, दो मिला, यानी दो टाइप का डोमिनेंट ट्रेट मिल रहा था, इसमें एक, इसमें दो। तो ये क्या हो गया, ये ज़्यादा कैरेक्टर को मतलब क्या इन्फ्लुएंस करेगा, ज़्यादा कैरेक्टर को एक्सप्रेस करेगा, तो इसीलिए इसको क्या बोलते हैं, हाइब्रिड वाइगर। तो देख रहे हैं ना कि ये पेरेंट के कंपैरिजन में कैसे ऑफ स्प्रिंग सुपेरियर हो रहा है। फिर आगे देखते हैं इनब्रीडिंग डिप्रेशन क्या है। तो इनब्रीडिंग डिप्रेशन में क्या होता है ना कि जो यहाँ पे हाइब्रिड वाइगर जो बना है, जो भी हाइब्रिड वाइगर बना है यानी डोमिनेंट ट्रेट इसको मिला है, वो क्या करता है, नेक्स्ट जनरेशन में जा करके वो इसको लूज कर देता है, हो रहा है। फिर आगे देखते हैं इनब्रीडिंग डिप्रेशन क्या है। तो इनब्रीडिंग डिप्रेशन में क्या होता है ना कि जो यहाँ पे हाइब्रिड वाइगर जो बना है, जो भी हाइब्रिड वाइगर बना है यानी डोमिनेंट ट्रेट इसको मिला है, वो क्या करता है, नेक्स्ट जनरेशन में जा करके वो इसको लूज कर देता है, इसी को बोलते हैं इनब्रीडिंग डिप्रेशन। जैसे loss of hybrid vigour due to self pollination या इनब्रीडिंग, यानी इसके बीच में जब सेल्फिंग करा देंगे तो क्या होगा, हाइब्रिड वाइगर का जो भी कैरेक्टर को मेंटेन करके रखा है उसको खो देगा, ख़त्म कर देगा। जैसे क्रॉस के माध्यम से समझने की कोशिश करते हैं तो यहाँ पे कुछ ऐसे दिया है और यहाँ पे हाइब्रिड वाइगर का Genotype कुछ इस प्रकार से दिया है। इसमें डोमिनेंट ट्रेट कितना है, दो है, पीछे बता चुके हैं, इसमें दो है, इसमें भी दो है। लेकिन अगर यहाँ पे देखने की कोशिश कर रहे हैं, यहाँ से हमें मिल रहा है, मान चलिए कि small A small A small B small B, केवल यही नहीं मिलेगा, इसके अलावा और भी मिल सकता है, लेकिन हमने यही लिया है। तो इसमें देखने का कोशिश करते हैं कि डोमिनेंट ट्रेट कितना है, तो इसमें जीरो होता है। देखिए इसमें दो है लेकिन इसमें जीरो होता है। इसमें जो भी हाइब्रिड कैरेक्टर को मेंटेन करके रखा था, इस सबको यहाँ पे क्या कर दिया, लॉस कर दिया। तो इसी को बोलते हैं इनब्रीडिंग डिप्रेशन। अब आगे देखते हैं कि गैमेट का फॉर्मेशन कैसे करते हैं। तो देखिए, तो एक सेल लिए हैं जो क्या है, डिप्लॉयड सेल है, यानी two N number of chromosome. तो जब इसके अंदर मियोसिस होता है, सेल डिवीजन का दो प्रोसेस होता है, एक माइटोसिस और मियोसिस। तो इसमें जब मियोसिस चलेगा तो हमें क्या मिला, डिप्लॉयड से हैप्लॉयड, यानी क्रोमोसोम नंबर हाफ मिलता है। इसी को क्या बोलते हैं, गैमेट बोलते हैं। यानी जो भी सेल है, जनरल जो सेल होता है सोमैटिक सेल, उससे क्रोमोसोम नंबर हाफ हो जाता है, उसे क्या बोलते हैं, गैमेट बोलते हैं। अब देखिए, जैसे कैपिटल टी स्मॉल टी, ये एक टाइप का सेल है, और इसका जब Gamete Formation करेंगे तो या तो कैपिटल टी मिलेगा या स्मॉल टी मिलेगा। इसका एक फार्मूला भी है, जैसे टाइप्स ऑफ Gametes, तो टू के power N, N equal to heterozygous pair. अब देखते हैं कि गैमेट का फॉर्मेशन एक्चुअल में कैसे करते हैं। तो in homozygous condition, homozygous heterozygous पहले बता चुके हैं। तो ये वाला कंडीशन क्या है, होमोजाइगस है। तो होमोजाइगस के लिए क्या करते हैं, एक सिंगल लाइन खींचते हैं और जो भी दिया है यहाँ पे एलील, उसका जो भी मतलब दिया है Genotype, उसका एक एलील यहाँ पे लिख लेते हैं, या यहाँ पे भी जो लिखा है उसका एक लिख लेंगे यहाँ पे। कब, होमोजाइगस कंडीशन में। लेकिन एक सीधा लाइन खींचेंगे और आगे लिख देंगे ए। और हेटेरोजाइगस कंडीशन में अब क्या है हेटेरोजाइगस कंडीशन, यानी डिफरेंट टाइप के एलील है इसमें, इसमें सेम टाइप का एलील है होमोजाइगस में, और हेटेरोजाइगस में डिफरेंट टाइप का एलील है। तो उसके लिए क्या करते हैं, ऐसे एक फॉर्क बनाते हैं, ऐसे फॉर्क बनाएंगे, क्या करते हैं, ऐसे एक फॉर्क बनाते हैं, ऐसे फॉर्क बनाएंगे, या तो कैपिटल ए या तो स्मॉल ए। आगे और समझने की कोशिश करते हैं। अब देखते हैं यहाँ पे क्या दिया, हेटेरोजाइगस कंडीशन दिया, तो इसके लिए भी क्या करेंगे, एक फॉर्क का फॉर्मेशन करेंगे, और या तो यह कैपिटल भी हो सकता है या स्मॉल भी हो सकता है। यहाँ पे भी कुछ इस प्रकार से हम समझाए हैं, जो कि आप ध्यान दीजिएगा और समझने की कोशिश कीजिएगा। आगे देखते हैं। अब देखिए कुछ इस प्रकार से Genotype दिया। अब इसका क्या करना है, Gamete Formation करना है। तो कौन सा कंडीशन है, हेटेरोजाइगस कंडीशन है। तो सबसे फर्स्ट क्या करेंगे, एक फॉर्क बनाएंगे। फॉर्क के आगे क्या लिखेंगे, कैपिटल ए स्मॉल ए, इससे कैपिटल ए स्मॉल ए, या तो कैपिटल ए नहीं तो स्मॉल ए। अब फिर इसके आगे एक और फॉर्क बनाएंगे और यहाँ पे कैपिटल बी स्मॉल बी, फिर इसके आगे भी एक फॉर्क बनाएंगे और कैपिटल बी स्मॉल बी। तो देखिए यहाँ से हमें क्या मिल रहा है, तो capital A capital B, A B मिल गया। अब फिर यहाँ से देखेंगे तो कैपिटल ए स्मॉल बी, यानी कैपिटल ए स्मॉल बी।
फिर आगे देखते हैं तो स्मॉल ए दिया है, यहाँ पे कैपिटल बी दिया है, तो ई वाला कैपिटल ए स्मॉल बी यानी ए बी और A B small A small B. तो कुछ इस प्रकार से हमें फोर टाइप्स के गैमेट्स मिल रहा है। और इसमें भी देख लेते हैं तो इसमें एक होमोजाइगस कंडीशन है और सेकेंड वाला में हेटेरोजाइगस कंडीशन है, लेकिन है तो डाई हाइब्रिड। तो देखते हैं कि इसमें कैसे गैमेट का फॉर्मेशन करेंगे। तो यहाँ पे सबसे पहले क्या है, होमोजाइगस। तो होमोजाइगस के लिए क्या करते हैं, एक सिंगल लाइन खींचते हैं और आगे क्या लिख देंगे, उसमें से एक लिख देंगे यानी कैपिटल ए लिख देंगे। अब इसका क्या करेंगे, आगे देख रहे हैं कि यहाँ पे हेटेरोजाइगस कंडीशन, तो इसके लिए क्या करते हैं, एक फॉर्क का फॉर्मेशन करेंगे और कैपिटल बी स्मॉल बी यहाँ पे या तो कैपिटल बी होगा नहीं तो स्मॉल बी, तो दोनों कंडीशन क्रिएट कर लिए हम लोग, क्रिएट कर लिए हम लोग। अब यहाँ देखते हैं क्या होता है। तो कैपिटल ए कैपिटल बी यानी ए बी, या यहाँ पे कैपिटल ए स्मॉल बी यानी कैपिटल ए स्मॉल बी। तो इसमें क्या दो टाइप का गैमेट मिला हमें। अब आगे देखते हैं कि यहाँ पे दिया है capital C capital C capital B small B, तो होमोजाइगस कंडीशन है तो सीधा लाइन खींच लिए, और हेटेरोजाइगस है तो फिर इसके आगे फॉर्क का फॉर्मेशन कर दिए। तो आप देख रहे हैं ना। फिर इसमें भी देखते हैं तो क्या देखिए एक अलग अलग टाइप का वैरायटी बता रहे हैं कि ताकि हर एक एंगल से आपको समझ में आ जाना चाहिए। तो सबसे फर्स्ट में क्या दिया है, हेटेरोजाइगस, बाद में दिया है होमोजाइगस। यहाँ पे पहले दिया था होमोजाइगस, बाद में दिया था हेटेरोजाइगस। तो देखिए पहले क्या दे दिया, हेटेरोजाइगस, तो फॉर्क बनाएंगे एक, या तो कैपिटल ए आएगा या तो स्मॉल ए आएगा। फिर उसके आगे क्या दिया है, होमोजाइगस। तो होमोजाइगस के लिए क्या करेंगे, एक सिंगल लाइन खींचते हैं आगे, दोनों जगह सिंगल लाइन खींच लेंगे। तो कैपिटल बी कैपिटल बी, अब ए बी यहाँ पे मिल सकता है या स्मॉल ए कैपिटल बी मिल सकता है, दो टाइप का अलग अलग गैमेट्स यहाँ पे मिल सकता है। अब इसमें दोनों तरह का क्या दिया है, इसमें दोनों तरीकों से क्या दे दिया है हमें, होमोजाइगस कंडीशन, ये भी होमोजाइगस ये भी होमोजाइगस। तो एक सिंगल लाइन खींचेंगे, कैपिटल ए लिख देंगे, फिर आगे भी होमोजाइगस है तो सिंगल लाइन खींचेंगे और कैपिटल बी लिख देंगे। तो ए बी क्या मिल गया हमें, ए बी।